नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नई वीडियो में। तो गाइस आज की वीडियो में ना हम इंडियन मार्केट में बिकने वाली दो काफ़ी लेजेंडरी बाइक को कंपेयर करने वाले हैं। तो यहाँ पर जो पहली बाइक है वो है दोस्तों Yamaha MT 15 का वर्जन टू और यहाँ पर जो सेकंड बाइक है वो है दोस्तों बजाज Pulsar N160 का नया यूएसडी फोक वाला वेरिएंट। तो आज की इस वीडियो में मैं इन दोनों ही बाइक्स को डिटेल में कंपेयर करने वाला हूँ और आज हम ये जानेंगे कि ना दोनों में से कौन सी बाइक बेस्ट है in terms of performance, in terms of looks और इन टर्म्स ऑफ़ माइलेज के हिसाब से। तो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो यार चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि आज की डेट में इन दोनों बाइक्स का भी क्या प्राइस चल रहा है। तो पहले बात करते हैं Yamaha MT 15 के वर्जन टू के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों इस बाइक का जो एक्सशोरूम प्राइस है वो यहाँ पर चल रहा है one lakh sixty eight thousand two hundred rupees के आसपास और यहाँ पर ये इस बाइक के बेस वेरिएंट का प्राइस है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप डिलक्स वेरिएंट की तरफ़ को जाते हो ना तो उसका आपको एक्सशोरूम प्राइस पड़ता है one lakh seventy two thousand nine hundred rupees के आसपास। और वहीं दोस्तों बात करते हैं बजाज Pulsar N160 के बारे में। तो यहाँ पर इस बाइक के बेस वेरिएंट का जो एक्सशोरूम प्राइस है वो है दोस्तों वन लाख थर्टी थ्री थाउज़ेंड के आसपास। और यहाँ पर जो n160 का टॉप वेरिएंट है वो आपको one lakh thirty nine thousand seven hundred rupees के आसपास का पड़ जाता है। बाकी दोस्तों यहाँ पर जितने में आपको mt 15 का एक्सशोरूम प्राइस पड़ता है उतने में आप बजाज Pulsar N160 को ऑन रोड की कीमत पर परचेज कर सकते हो। तो अगर आपका बजट कम है ना तो आप यहाँ पर बजाज Pulsar N160 की तरफ़ को जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पर n160 की भी लुक यहाँ पर काफ़ी प्यारी है। तो बात करते हैं दोनों बाइक की लुक्स के बारे में। तो यहाँ पर जो mt 15 है उसकी जो फ्रंट लुक है वो दोस्तों हमें कुछ ऐसी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आ जाती है एब्रो शेप में डी लाइट्स और यहाँ पर आपको प्रोजेक्टर एलईडी हेडलाइट बैक में देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं बाइक की साइड प्रोफ़ाइल के बारे में। तो यहाँ पर कुछ ऐसी इस बाइक की यहाँ पर साइड प्रोफ़ाइल रहने वाली है। इसके अलावा बात करते हैं इस बाइक की रियर लुक के बारे में। तो हमें कुछ ऐसी यहाँ पर इस बाइक की रियर लुक देखने को मिल जाती है। और अब बात करते हैं बजाज Pulsar N160 के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों जो इस बाइक की फ्रंट लुक है वो हमें कुछ ऐसी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको ना इस बाइक में एब्रो शेप में डीआरएल लाइट देखने को मिलती है और यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ी प्रोजेक्टर हेडलाइट आपको बाइक में देखने को मिलती है, जिसका दोस्तों यहाँ पर थ्रो काफ़ी प्यारा है। बाकी यहाँ पर जो बजाज Pulsar N160 में हेडलाइट दी गई है ना, उसका थ्रो दोस्तों यहाँ पर काफ़ी बढ़िया as compare to MT fifteen से। इसके अलावा बात करते हैं n160 की साइड प्रोफ़ाइल के बारे में। तो गाइस हमें कुछ ऐसी यहाँ पर इस बाइक की साइड प्रोफ़ाइल देखने को मिल जाती है। और बात करते हैं बाइक की रेयर लुक के बारे में। तो यहाँ पर कुछ ऐसी इस बाइक की रेयर लुक है। बाकी दोस्तों यहाँ पर ना दोनों बाइक के लुक यहाँ पर काफ़ी प्यारी है और ये डिसीज़न लेना काफ़ी मुश्किल है कि दोनों में से कौन सी बाइक का लुक सबसे खतरनाक है। बाकी दोस्तों ये काम मैं छोड़ता हूँ आपके ऊपर। तो ना आपको मेरे को बताना है कि इन दोनों में से कौन सी बाइक का लुक यहाँ पर सबसे प्यारा है। तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके बताएगा। अब दोस्तों ये चेक करते हैं कि यार दोनों में से कौन सी बाइक सबसे ज़्यादा पावरफुल है। तो बात करते हैं Yamaha MT 15 के बारे में। तो यहाँ पर आपको उस बाइक में ना 155 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 18.4 पीएस की मैक्सिमम पावर और आपको 14.1 न्यूटन मीटर के आसपास का मैक्सिमम टॉर्क आपको बाइक में देखने को मिलता है। बाकी ना यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज है mt 15 में, वो ये है कि यहाँ पर आपको उस बाइक में ना सिक्स स्पीड गियर बॉक्स दिया गया है। इसके अलावा आपको असिस्ट एंड स्लिपर क्लच आपको देखने को मिलता है। बाकी ना यहाँ पर वीवीएस बाइक में ऑफ़र किया हुआ है, जो कि भाई इस इंजन में ना जान फूक देता है बिल्कुल ही। बाकी वहीं अगर हम बात करते हैं Pulsar N160 के बारे में, तो यहाँ पर 164 64 सीसी का एयर कूल्ड इंजन हमें इस बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 16 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर और आपको 14.65 न्यूटन मीटर के आसपास का मैक्सिमम टॉर्क आपको इस बाइक से देखने को मिलता है। बाकी ना यहाँ पर सबसे बड़ा ड्रॉबैक N160 में यही है यहाँ पर इस बाइक में ना फाइव स्पीड गियरबॉक्स यहाँ पर दिया गया है, जिसकी वजह से इस बाइक का टॉप एंड काफ़ी कम है। तो यहाँ पर 125 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है, ये वाली बाइक दोस्तों पकड़ पाती है। वहीं अगर बात करते हैं mt के बारे में तो यहाँ पर जो mt है ना, वो यहाँ पर आसानी से 140 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है उसको टच कर लेती है। बाकी यहाँ पर बात करते हैं दोनों बाइक्स की माइलेज के बारे में तो आपको ऑलमोस्ट सेम ही माइलेज इन दोनों बाइक से देखने को मिल जाती है, जो कि अराउंड 40 से लेकर 45 किलोमीटर पर लीटर के आसपास की है। बाकी ना किसी बाइक से माइलेज निकालना वो डिपेंड करता है आपकी बाकी राइडिंग कंडीशन के ऊपर। अगर आप रफली चलाओगे तो आपको माइलेज बाइक से काफ़ी कम मिलेगी, बट अगर आप काफ़ी जेंटली बाइक को ड्राइव करते हो तो आपको काफ़ी अच्छी माइलेज आपको इन दोनों बाइक से यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा बात करते हैं फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो यहाँ पर N160 में 14 लीटर का फ्यूल टैंक ऑफ़र किया हुआ है और यहाँ पर MT15 में 10 लीटर का फ्यूल टैंक हमें देखने को मिलता है। और बात करते हैं कर्व वेट के बारे में, तो यहाँ पर MT15 का जो कर्व वेट है वो है दोस्तों 141 केजी का और यहाँ पर हमें बजाज पल्सर N160 का 154 केजी का यहाँ पर कर्व वेट यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर इन दोनों बाइक की रेस लगाई जाए ना तो यहाँ पर MT15 यहाँ पर जीत जाएगी, बट दोस्तों स्टार्टिंग में ना जो बजाज पल्सर N160 है वो यहाँ पर थोड़ी सी आगे निकल जाती है, क्योंकि यहाँ पर N160 की जो इनिशियल पिकअप है वो थोड़ी सी ज़्यादा है। बट यहाँ पर दोस्तों वी के कारण ना यहाँ पर पल्सर N160 यहाँ पर हार जाती है और यहाँ पर जो drag race है वो जीत जाती है भाई हमारी MT15। बाकी अगर बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो यहाँ पर मैं काफ़ी बड़ा डिफरेंस इन दोनों बाइक की बिल्ड क्वालिटी में यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर गाइस जो N160 है ना, इसकी बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया यहाँ पर बना दी गई है। और वहीं अगर बात करते हैं MT15 के बारे में, तो यहाँ पर ना यामा की जितनी बाइक है ना उनकी बिल्ड क्वालिटी दोस्तों इतनी टॉप नॉच नहीं है जितनी टॉप नॉच आजकल बजाज वाले अपनी नेक्स्ट बाइक में दे रहे हैं। बाकी अगर आप इन दोनों में से किसी बाइक को यूज़ करते हो, आपको दोनों में से कौन सी बाइक का बिल्ड क्वालिटी सबसे ज़्यादा बढ़िया लगा, तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर करना। अब बात करते हैं दोनों ही बाइक के सस्पेंशन के बारे में, तो यहाँ पर आपको दोनों ही बाइक के फ्रंट में ना 37 mm डायमीटर के यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको Yamaha MT15 के रेयर में आपको देखने को मिलते हैं मोनोशॉक सस्पेंशन और यहाँ पर आपको N160 के रेयर में नाइट्रोक्स मोनोशॉक सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाते हैं। वहीं अगर बात करते हैं ब्रेक सेटअप के बारे में, तो आपको MT15 के फ्रंट में यहाँ पर देखने को मिल जाती है 282 mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक और आपको इस बाइक के रेयर में 220 mm की यहाँ पर आपको रेयर में डिस्क ब्रेक यहाँ पर ऑफ़र की गई है। और वहीं अगर बात करते हैं N160 के बारे में, तो यहाँ पर आपको इस बाइक के फ्रंट में ना 300 mm की आपको फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी और यहाँ पर आपको इस बाइक के रेयर में 230 mm की यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक आपको देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों as a safety point of view आपको इन दोनों बाइक्स में ना ड्यूल चैनल एबीएस यहाँ पर देखने को मिलेगा। और बात करते हैं कि यार दोनों में से कौन सी बाइक का ब्रेकिंग सबसे अच्छा है, तो भाई मैं यही कहूँगा कि यहाँ पर N160 की जो ब्रेकिंग है ना वो यहाँ पर दोस्तों नए मॉडल में काफ़ी अच्छी यहाँ पर बना दी गई है। और बात करते हैं टायर प्रोफ़ाइल के बारे में, तो आपको दोनों बाइक के फ्रंट में ना हंड्रेड एमएम सेक्शन का आपको टायर देखने को मिलेगा और आपको यहाँ पर mt fifteen के रेयर में 140 mm सेक्शन का आपको टायर देखने को मिल रहा है और यहाँ पर आपको N160 के रेयर में 130 mm सेक्शन का आपको टायर यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बाकी आपको फ्रंट और रेयर में 17 इंचेस की आपको व्हील यहाँ पर देखने को मिली जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं दोनों ही बाइक की seat height के बारे में। तो यहाँ पर जो MT-15 है उसकी seat height है 810 mm की और यहाँ पर जो n160 है उसकी seat height है 795 mm की। इसके अलावा बात करते हैं दोनों ही बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में। तो यहाँ पर MT-15 की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है दोस्तों 170 mm की और यहाँ पर जो n160 है उसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है दोस्तों 165 mm की। बाकी अगर आपकी जो हाइट है वो थोड़ी सी कम है तो ना आप बजाज Pulsar N160 को आसानी से यहाँ पर राइड कर सकते हैं। और अब बात करते हैं कंसोल के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको MT-15 में कुछ ऐसा आपको कंसोल यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिसमें दोस्तों आपको काफ़ी सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाती है, लाइक आपको स्पीड, आरपीएम, और आप इस कंसोल को अपने फोन से भी यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो MT-15 का कंसोल है उसमें इतनी ज्यादा यहाँ पर जानकारी नहीं है जितनी यहाँ पर जानकारी n160 के कंसोल में है। तो ना आपको n160 के कंसोल में आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी आपको देखने को मिल जाती है। बाकी जो कॉल अलर्ट, एसएमएस अलर्ट है वो तो यहाँ पर आपको शो हो जाते हैं। बाकी आपको ना एबीएस के तीन मोड यहाँ पर आपको n160 में आपको देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर ये जो मोड है वो यहाँ पर MT-15 में मिसिंग है। बाकी आपको n160 में ना यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी आपको देखने को मिलता है, जो कि इस बाइक के लिए काफी प्लस पॉइंट है। बाकी दोस्तों आपको इन दोनों में से कौन सी बाइक सबसे ज्यादा बढ़िया लगी और आप इस साल इन दोनों में से कौन सी बाइक को परचेज करने का सोच रहे हो, तो ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर करना। और गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।